आज के दोर में कोई भी एक्टर नायक और खलनायक दोनों ही करदारों को बेधरक निभा लेता है लेकिन कुछ दसको पहले तक ऐसा बेलकुल भी नहीं था तब ना एक्टर ऐसा रिस्क लेते थे नाही मेकर्स जिसकी इमेज नायक की है उन नायक और जिसकी खलनायक की है उन नकारात्मक करदार ही निभाता था एक दो फेल्मों में किसी एक्टर ने निगेटिब करदार नभाया भी तो वो या तो डबल रोल में होता था या अंत में उसे सुधरा हुआ दिखाया जाता था और उसके हाथों ही असल विलन का अंत दिखाया जाता था नायक और खलनायक के उसी दौर में अचानक एक एक्टर की एंट्री हुई जो आते ही मेकर्स की पहली पसंद बन गया और बॉलीवूट को मिल गया एक नया विलन और उस एक्टर का नाम है मोहन जोशी लगभग दो दर्शकों तक हिंदी फिल्मों में बतार विलन अपनी धाग जमाय रखने वाले मोहन जोशी ने अचानक हिंदी फिल्मों से दूरी बना ली इसके पीछे क्या वज़ह है और आज कल क्या कर रहे हैं मोहन जोशी जानेंगे आज किस वीडियो में साथी साथ जानेंगे उनकी लाइफ और करियर से जुड़ी कुछ खास बातों के बारे में इसलिए बने रहे हमारे साथ वीडियो में शुरू से अंतार बॉलिवुड के सबसे मशुहूर खलनाएकों में से एक मोहन जोशी फिल्म, टीबी और रंगमंच के एक मशुहूर अभिनेता होने के साथ साथ अखिल भारतिय मराथी नाट्य परिशत के अध्धक्ष भी रह चुके हैं बोला बाबा की कृपा से सब ठीक हो जाएगा अब चिंता मत कीजिए आरति लिजे स्विसाहब बोला बाबा का मंदिर में फर्स टाइम आएं आप अज माश्यो रात्री है सर्धा से जो मांगेगे वो मिलेगा 4 सितंबर 1945 को बैंगलोर में एक निमन मध्यम बरिये परिवार में जनमे मोहन जोशी के पिता मिलिटरी के जवान थे और मोहन अपने तीन भाईयों में से एक थे मोहन जब साथ साल के हुए तो उनका परिवार बैंगलोर से पूनिर शिप्ट हो गया कॉलस के दौरान मोहन का जुकाओ नाटको में एक्टिंग की ओर होने लगा जिसे उनका मन पढ़ाई में कम ही लगता था साल 1979 में उन्होंने पूड़े में ही कमर्शिल थेटर करना शुरू कर दिया और पूड़े के ही किलोर्सकर ग्रुप में नवकरी भी करने लगे इस दौरान उन्होंने कुछ मराथी फिल्मों में भी छोटी छोटी भूमिकाएं भी निभाई बाद में उन्होंने अपनी नवकरी छोड़ खुद का व्यावसाय करने का मन बनाया और एक ट्रांस्पोर्ट कमपनी शुरू कर दी जिसमें उन्होंने खुद ही लगभग 9 व ट्रांस्पोर्ट कमपनी बंद करने के बाद मोहन ने एक्टिंग की फिल्ड में ही अपना करियर बनाने का निश्य कर लिया उसी दौरां साल 1987 में उन्हें एक नाटक में काम करने के लिए मुंबई से बुलावा आ गया बस फिर क्या था मोहन मुंबई पहुच गया और थेटर में काम करने के साथ साथ टीबी और फिल्मों में काम भी ढोड़ने लगे नब्वे के दर्शक के शरवात तक आते आते थोड़े संघर्षों के बाद मोहन जोशी को सब टीबी के एक सीरियल धननजे डिटेक्टिव में काम मिल ही गया जहां अधिकारी प्रदर्स के गौतम अधिकारी और मारकंड अधिकारी की नजर उन पर पड़ी और उन्होंने म फिल्म शुरू ही तो पता चला कि मोहन इस फिल्म के मेन विलन होंगे इस फिल्म में मोहन गैंगेश्टर दया पाटल के रूप में नजर आये इस करदार को मोहन ने इतनी खुबसूरती से निभाया कि इसके बाद विलन्स के रोल्स के लिए ही उनके सामने फिल्मों की मोहन बताते हैं कि शुरवात में उन्होंने धर्मेंदर श्टार फिल्म पुलिस वाला गुंडा में एक बहतरीन भूमिका मिली थी जिसमें के करदार में कई सारे शेट्स थे एकनो फिल्म विवादों में पड़ जाने से उसकी रिलीज में देरी हो गए और तब तक उनकी इम में विलन के तोर पर बन चुकी थी फिल्मों की बात करें तो मोहन जोशी ने 350 से अधिक हिंदी फिल्मों में अभिने किया है और अधिकांश फिल्मों में उन्होंने एक खलनाय का करदार निभाया है जिनमें गदार, जागरती, ऐलान, हकीकत, मृत्युदंड, इश्क, आक क्रोश, सलाखें, यशवंद, होगी प्यार की जीत, बिक्षू, वास्तो, हसीना मान जाएगी, बागवान, गर्व, गंगाजल और मिस्टर प्राइम मिनिस्टर जैसे धेरो नाम शामिल हैं। उनके खास हिंदी फिल्मों की बात की जायत्व अमृत्युदंड के अलावां प्रकास जात्वारा बनाई फिल्म गंगाजल का नाम भी जरूर लिया जाता है, जिसमें उन्होंने साधू यादो की भूमी का निभाई थी और इसके लिए उन्हें कई वरसकारों से भी सम्मानित किया जा चुका है। जा मेरे जैसे भी नेताओं के लिए कोई जगह नहीं है, जो किसी सम्मों से सम्मन्धित नहीं है, इसके लावां इन दिनों नायक भी खलनायक की भूमिकर निभाता है, इसलिए हमारे पास कोई काम नहीं है। और गर मैंने किसी फिल्म के नाम का उचारण गलत किया है, तो इसे माम कीजेगा। फिल्म राव साहिब के लिए मोहन जोशी को ध्यरोपुरसकार भी मिले थे। इसके लावां ये कई गुजराती, तमेल, तेलगू और कंणर सहिद भूसपरी फिल्मों में भी काम कर चुके हैं। मोहन जोशी ने हिंदी ओवा मराठी सिनेमा के बाद वर्ष 2010 में अपना रुख एक बाद फिर से छोटे परदे की ओर किया, और इमेजन के शो जमुनिया में काम किया। मोहन जोशी बीच बीच में हिंदी सीरियल में नजर आते रहे हैं। साल 2020 में उस्टार प्लस के मशोर सीरियल दादी अम्मा दादी अम्मा मान जाओ में सीमा विस्वास के अपोजिट दिखाई दिये थे। साल 2021 में मोहन जोशी तब चर्चा में आये जब वैक्शनेशन की दोनों डोज लेने के बाद भी वो कोरोना की चपेट में आ गये थे। वजरण मोहन जोशी गोवा में अपने मराठी सीरियल आगाबाई सुनबाई की शूटिंग कर रहे थे। जा उन्हों ने एक होटल में खुद को कारंटीन किया था और खुद ही अपने स्वास की जानकारी भी दी थी। भारती थेटर में अपने योगदान के लिए वश्नुदास भावे पुरसकार से भी सम्मानित किया गया। आवार्ड की बात करें तो फेल्म और थेटर के लिए इतने सारे आवार्ड के लावां फिल्म फेयर और स्क्रीन जैसे मर्शूहर आवार्ड के साथ साथ 1999 में मोहन जोशी को घर बाहर नाम की अपनी वाराटी फिल्म के लिए नशनल पुरसकार भी मिल चुका है। इसके लामक कई बार धेरो सरकारी सम्मान भी उन्हें मिल चुके हैं। दोस्तों कम लोगों को ही पता होगा कि मोहन जोशी एक बहतरीन गायक हैं। और उन्हों ने धेरो सिंगिंग शो में भाग लिया है। मोहन जोशी रफी साब को भगवान की तरह मानते हैं। और उनके बारे में बाते करते हुए भाव खोजाते हैं। मोहन जोशी ने एक वीडियो में बाचीत के दारान बताया था। कि वे अक्सर रफी सहाब के कबर के पाद जाकर बैट जाया करते थे। जैसा कि हमने शुरुवात में ही बताया था कि मोहन जोशी एक अभिनेता के साथ साथ अखिल भारती मराथी नाटे परिशत के अब धक्ष भी रह चुके हैं। मीडिया रेपोर्ट्स के मताबिक उसी तरवान साल 2013 में मोहन जोशी और अभिनेता चेतन दल्वी के नर्शे में धुत हालत में नासिक के स्थानी लोगों से मारपीट के खबर आई। इसका अगले ही दिन मोहन जोशी ने अखिल भारती नाटे परिशत के अधक्ष पद से स्थीपा दे दिया। अलकि बाद में उन्हें फिर से अधक्ष बनाया गया था। मोहन जोशी के निजी जीवन के बारे में बहुत अधिक जानकारियां उपलद नहीं हैं। और ना ही वे इंटर्विव वगहरा में इस बारे में अधिक बात ही करते हैं। मोहन जोशी जी की पत्नी का नाम जियोती जोशी है और दोनों के एक बेटे हैं रोहन जोशी। तो दर्श को उमीद करते हैं कि आपको हमारा आज का वीडियो पसंद आया होगा। वीडियो कर अच्छी लेगी हो तो प्लीज इसे लाइक करें, शेर करें और चैनल पर नए हो तो प्लीज इसे सब्सक्राइब ज़रूर करें। मिलते हैं आपस अगली वीडियो में एक और नई कहानी के साथ तब तक के लिए नमस्कार।